सेल ज हलोग दूस्टो वेल्कंम का ये चैनल प्रिस्टिमॉक तो जैसे कि आमको पता है इंडिया वर्स जो टिले के सेकेंड और यहां वा और दृ में अलघ अलब है यह जाकिन और ने होचल्ट शेज शेज्त ख कशन थी वहँ तो यह था पहले इनिंग का लेखा जोगा इंडिया ने पहाड जैसा स्कोर कशा करती है और आपको बोलिंग की बात करें तो बोलिंग में एक पी बोलर इसा नहीं था जिसका रन रेट छे से निचे हो अच्छी तरीकर दोया गया आपको वडा कि जो सबसे अच्छा बोलिंग तो यह था पहले लेक्षा जोखा और जब इंडिया ने जब आपको बैटिंग के लिए बढ़ाया तो पूले की शुरुआ थी बहुत ही बेकार रही नो रूं पे पहले ही नो रूं पे गिर गए और फिर जो पहले और में दूसरे और विक्ट गिर गिया उसका जो इसके अग दूसरे बैटरा है स्टिफ सिमित वो जिरो रूं पे आउट हो गए तरहां बैक्ट बैक बिकट लिए थे परसिटी किष्णा ने एक ही ओर में और फिर इसके वादे लाभुसेन और वार्नर की थोटी सी पार्टनर्शी पूई और बाइस ने फिर से मैच में खलल डाल और इसको रिड्यूस करके 33 ओर कर दिया गया और जब 33 ओर में इनको टागेट मिला थो काफी बड़ा थी वन सेवन का था जो कि ऑस्टेले के लिए बहुत बड़ा टाइगेट था तो ऑस्टेले की पूरी टीम यहां पर नेधाय और पूरे नहीं खिल पाई 33 और पूरे नहीं और रभी चंद्र हस्विन जिन्हों साथ ओर डालके 21 संदे के तीन विकट लिए और पस्टी जिन्हों च्छे ओर में 26 देके दो विकट लिए और मैं आपको इस मैच से एक आपको इसी बता तो कि जैसे हम अभी तक की बाते कर थे वर्ट कॉप पर स्कोर बट यहां पर इस मैच में आपको इस पाता हुए नियुका बटे कापी तेजिकी पाती कर दी हमें जैसे कि दोने मैच में पार अर्ष्ट अर्श्यतक लगाया जिन की बात है और ऑज की मैच मेरे बट देकर अपनी फिट्नेस के सारी लेब्स कर दिए में और थे लगा लिए रवी तरषिन के जो लाया जा रहा है क्यों लाया जारा तो आज जो उनने बोलिंग दिखाई है इनका साथ और डाले तीन विकट लिए मैट पून तीन विकट लिए और तो रभी अश्विन अगर आपके अक्षय पटेश उनकी जगा रभी तंदर अश्विन पका इंडिया वर्ड कप के स्कॉर्ड में तो दोस्तों मैं बोलुगा है कि इंडिया ने 2-0 से उरडी मैट जीक लिया है और जो लास्ट मैट है वेनस्टे को है तो वेनस्टे को देखत कि इंडिया हराने वाली तो दो मैच उड़ेडी हरा चुकि एक तरफा मैच हुए दोनों और जो इतना बड़ा गेम नहीं दिखाया दोनों मैचे में तो उस मैचे में कुछ चेंजिस हो सकते हैं तो तीसरे मैच में आपकी मेन स्कॉर्ट जो कि आपकी विराट कोली रोईश चर्मा, कुल्दी प्यादव, हादिक पांडी यह सब वापिस आएंगे तो जो अभी आपको टीम दीख लिए उसमें से काफी प्लेश बहार निकलेंगे बट मैं यहीं बोलूगा कि इंडिया उनके मेन मेन स्टेंथ के साथ लाख मैच के लिए कि वर्ल्ट कप से पहले आख आप वी से अपने दोस्तों के शेयर करिए और लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों आपके मिलेंगे नेस्ट मैच में जो वेनेस्टेकों है तब तक के लिए धन्यवाद